वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर ले मदूरी मा को ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके दोस्तो कोन है जो इस दिपावली मा लक्ष्मी को अपने घर ना बुलाना चाहता हो अगर आप भी मा लकष्मी का आशिरवाद चाहते हैं सच्चे मन से कमेंस में जरूर लिखे जै मालक्ष्मी जै मातादी दोस्तों मातारानी के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है दिपावली से पहले धन तेरस की तैयारियां जोरो शोरो से शुरू होती है धन, हर्श और सुख समरिधी देने की मान्यता वाला ये पर्व इस साल 2 नवंबर 2021 को मनाय जाएगा दीपो उत्सव की शुरूरात भी धन तेरस से ही हो जाती है बर्सों से ये मान्यता चली आ रही है कि जो भी धन तेरस पर पूरे विधी विधान से पूजा आरचना करता है उसे धन और समरिधी दोनों की प्राप्ती होती है यही वज़ा है कि धन तेरस पर नई वस्तूओं को खरीद कर घर लाय जाता है दीपो से साच सज्जा के बाद घर में मालक्षमी वे कुबेर देव की पूजा होती है धन तेरस की तिथी इस वर्ष दो नवंबर की है दिन होगा मंगलवार पूजा का शुब महरत शाम 6 बजकर 18 मिनट से 8 बजकर 11 मिनट का है दोस्तों कुबेर देव धन के देवता तो है ही ये भी माना जाता है कि वो भगवान शिव के द्वार पाल है रावन से भी उनका गहरा नाता माना जाता है वो रावन के सोतेले भाई माने जाते हैं पुरानों में ये भी कहा गया है कि रावन ने कुबेर को अपने सिहासन के नीचे रखा था ताकि लंका में कभी धन की कमी न हो। पुर्व की कृपा से ही गुबेर को धन के देवता का स्थान प्राप्त हुआ था। उसमें अगर स्वस्त पौधा निकलता है तो पूरे वर्ष आपके आर्थिक स्थिथी अच्छी रहेगी। अगर आप खरीदने की इतनी भी शमता नहीं रखते हैं तो निराशना हो ये। मिट्टी इन सबसे अधिक सस्ती और सबसे अधिक शुब हुए पवित्र मानी जाती हैं अतै आप मिट्टी की विविद प्रकार की चीजे ले सकते हैं। धन तेरस से लेकर दिपावली तक मिट्टी और टेरकोट की कई सामगरी बाजार में उपलब्ध होती है। अपनी जरूरत और पसंद के अनुसार इन्हें अपने घर ला सकते हैं। दोस्तों यम के निमित दीपक आपको किस तरहां से लगाना है। पूर्ण विथी और शुब मुहरत हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो के अंतक बने रहिएगा। पुरानों में वर्णत कता के अनुसार एक समय यमराज ने अपने दूदों से पूछा कि क्या कभी तुम्हें प्राणियों के प्रान हरन करते समय किसी पर दया आई है। तो वो संकोच में पढ़कर बोले नहीं महाराज। यमराज ने उनसे दोबारा पूछा तो उन्होंने बताया कि एक बार एक ऐसी घटना घटी थी जिससे हमारा हृदय काप उठा था। हेम नामक राजा की पतनी ने जब एक पुत्र को जन्म दिया तो जोतिशों ने नक्षत्र गन्ना करके बताया कि ये बालक जब भी विवा करेगा उसके चार दिन बाद ही मर जाएगा। ये जानकर उस राजा ने बालक को यमुना तट की एक गुफा में भ्रहमचारी के लेकिन जैसे ही चौथा दिन पूरा हुआ राजकुमार की मौत हो गई अपने पती की मृत्यू देखकर उसकी पतनी बिलक बिलक करोने लगी। उस नव विवाहिता का करोना विलाप सुनकर हमारा हिर्दय भी काप उठा था। यम्दूतों ने कहा कि उस राजकुमार के प् दिको धन तेरस के दिन पूजन और दीपदान विधी पुर्वक करना चाहिए जहां ये पूजन होता है वहां अकाल मृत्यू का भै नहीं सताता। कहते हैं कि तबी से धन तेरस के दिन यम्राज के पूजन के बाद दीपदान की परंपरा प्रचलित हुई है। यम के निमि या जब लगाएं तो पूरे परिवार के सभी सदस्या होने चाहिए चलिए आपको बता दे दोस्तों के यम के निमित दीपक लगाने का मोहरत क्या है धन तेरस की शाम को पांच बचकर चौतिस मिनट से शाम छे बचकर चौवन मिनट तक यमराच के लिए दीपक जलाये जा सकता है इस दीपक को जलाने के लिए पुराने दीपक का इस्तमाल करें उसमें सरसों का तेल डाले और रूई की बत्ती बनाएं घर से दीप जला कर लाएं और घर के बाहर उसे दक्षिन क और मुकर, नाली या कूड़े के धेर के पास रख दें इसे मोरी दीवा भी कहा जाता है एक दीपक आपको रात के समय धनतेरस के दिन मुख्या द्वार पर भी लगाना है इसमें आपको एक कौड़ी और एक रुपे का सिक्का डालना है और अपने घर के मुख्या द्वार पर आप इसे रखे तो कभी भी घर में कोई अनहोनी नहीं होती है इसे के साथ दोस्तों आप आपको जो मैं बताने वाली हूँ वो आपको धनतेरस की रात को सोने से पहले करना है धनतेरस की रात घर से बाहर निकल कर एक कौड़ी आप अपनी छट पर फैक दें माना जाता ह है कि कौड़ी लक्ष्मी ची को आकरशित करती है तो ये एक तरहा से मा लक्ष्मी को आप घर पर आने के लिए आमंतरित कर रहे हैं मा लक्ष्मी को कभी भी सफेद रंग के फूल नहीं चड़ानी चाहिए इससे आपकी पूजा का फल आपको नहीं मिलता है और मा भी आपसे गौमती चक्र पल्लू से बांध ले और पूजन के बाद इसे अगर आप पीले कपड़े में बांध करके घर की तीजोरी में रख ले तो ये बहुत ही शुप माना जाता है दिपावली के दिन भी जब आप पूजन करते हैं तब भी आप ये उपाई कर सकते हैं आठ बजे के बाद दोस्तों आपको कभी भी सनान नहीं करना चाहिए सुभा के समय जो महिलाएं आठ बजे के बाद सनान करती है तो उस घर में कभी भी शुपता नहीं आती और खास कर धन तेरस के दिन घर की महिलाओं यहां तक के घर के सभी सदस्यों को सुभा आठ बजे से पहले ही न नहां लिना चाहिए देरी न करें दोस्तों वरना आप के ऊपर मालक्षमी रुष्ट हो सकती है और ऐसे घर में मालक्षमी प्रवेश्ट नहीं करती है क्योंकि ऐसे घर में दरीदृता का आवास होने लगता है दोस्तों और जहां पर भी दरिद्रता अपनी जगा बना लेती है मा लक्ष्मिया ऐसे घर से चली जाती है दोस्तों अब सवाल आता है कि धन तेरस पर जाडू लाएं या दिवाली पर तो आपको बता दे के वैसे तो खरीदारी के लिए धन तेरस सबसे शुब दिन है तो आपको जाडू इसी दिन लानी चाहिए लेकिन अगर अब आप इस दिन चूप चुके हैं तो आप दिवाली के दिन ले आईए लेकिन धन तेरस पर लाना जादा शुब रहता है, सही रहता है तो दोस्तों आपको इंवीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों आपका देने शुब रहे, जैमा लक्ष्मी, जैमा तादी, हापी दिवाली